Hello Namaskar दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel super dream Jay में स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ Science ke most important one liner question answer, जो दोस्तों ऑल एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। दोस्तों one liner question answer series का ये पार्ट नंबर 69 है। इससे पहले सभी पार्ट मैंने अपलोड कर दिए हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो सभी वीडियो का प्ले लिस्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाके दोस्तों आप सभी वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे हमारे नए वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ उसको एक लाइक करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है हाइड्रोलिक द्रव चालित प्रेस, हाइड्रोलिक द्रव चालित प्रेस, द्रव चालित ब्रेक किस सिद्धांत पर कार्य करता है? द्रव चालित प्रेस, द्रव चालित ब्रेक किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? पास्कल के सिद्धांत पर कार्य करता है। ठीक है दोस्तों, किसके सिद्धांत पर? पास्कल के सिद्धांत पर कार्य करता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है यदि बैरोमीटर की रीडिंग एकाएक गिर जाए, यदि बैरोमीटर की रीडिंग एकाएक गिर जाए तो किसका संकेत देती है? तो किसका संकेत देती है? आंधी एवं तूफान का संकेत देती है। ठीक है दोस्तों, अब क्वेश्चन ऐसे भी दिया हो सकता है कि यदि बैरोमीटर की रीडिंग अचानक से नीचे गिर जाए, यानी कि अचानक से नीचे गिर जाए तो वह किसका संकेत देगी? तो किसका देगी? आंधी एवं तूफान का संकेत देगी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट इसमें दोस्तों पूछा गया है बैरोमीटर की रीडिंग में क्रमिक गिरावट किसका संकेत देता है? बैरोमीटर की रीडिंग में क्रमिक गिरावट किसका संकेत देता है? तो किसका संकेत देता है? वर्षा का संकेत देता है। किसका दोस्तों? वर्षा का संकेत देता है। अब दोस्तों क्वेश्चन में ये भी दिया हो सकता है कि बैरोमीटर की रीडिंग धीरे धीरे नीचे गिरने का संकेत देता है, तो वर्षा का संकेत देता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है बैरोमीटर की रीडिंग में क्रमिक चढ़ाव किसका संकेत देता है? बैरोमीटर की रीडिंग में क्रमिक चढ़ाव किसका संकेत देता है? तो किसका देता है दोस्तों? साफ मौसम का संकेत देता है। ठीक है दोस्तों, यदि बैरोमीटर की जो रीडिंग होती है वो धीरे धीरे ऊपर चढ़ती जाती है तो साफ मौसम का संकेत देती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, लालटेन में बत्ती के सहारे तेल चढ़ने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? लालटेन में बत्ती के सहारे तेल चढ़ने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो केशकत्व की प्रक्रिया कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों? केशकत्व क्रिया के कारण जो लालटेन होती है, लालटेन में बत्ती के सहारे तेल ऊपर चढ़ता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है।
गेंद स्पिन करना किस सिद्धांत पर आधारित है? गेंद स्पिन करना किस सिद्धांत पर आधारित है? तो किस सिद्धांत पर आधारित है दोस्तों? बर्नौली प्रमेय पर आधारित है। गेंद को स्पिन करना बर्नौली प्रमेय पर आधारित है। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाने, सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाना एक समान पाठ्यांक कब प्रदर्शित करेंगे? तो कब प्रदर्शित करेंगे? माइनस चालीस डिग्री पर। ठीक है दोस्तों, कब प्रदर्शित करेंगे? माइनस चालीस डिग्री पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाना एक समान पाठ्यांक प्रदर्शित करेंगे। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है एक स्वस्थ व्यक्ति का सामान्य तापमान कितना होता है? एक स्वस्थ व्यक्ति का सामान्य तापमान कितना होता है? तो कितना होता है? यदि दोस्तों फ़ारेनहाइट में बात की जाए तो अट्ठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। यदि सेल्सियस में बात की जाए तो कितना होता है दोस्तों? सैंतीस डिग्री सेल्सियस या सेंटीग्रेड होता है। यदि दोस्तों केल्विन में बात की जाए तो 310 केल्विन होता है। कितना होता है दोस्तों? यदि केल्विन में बात की जाए तो 310 केल्विन होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, जल का न्यूनतम आयतन, जल का न्यूनतम आयतन कितना डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है? जल का न्यूनतम आयतन कितना डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है? तो कितना डिग्री दोस्तों? चार डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है। कितने डिग्री? चार डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है जल का अधिकतम घनत्व कितना डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है? जल का घनत्व कितना डिग्री सेंटीग्रेड पर अधिकतम होता है? तो कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर अधिकतम होता है? चार डिग्री सेंटीग्रेड पर। कितने डिग्री? चार डिग्री सेंटीग्रेड पर अधिकतम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, विद्युत ऊर्जा का यांत्रिक ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? विद्युत ऊर्जा का यांत्रिक ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? तो विद्युत मोटर जो होता है वो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, ध्वनि ऊर्जा को, ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? तो माइक्रोफोन। ठीक है दोस्तों, माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? तो कौन करता है? लाउड स्पीकर। ठीक है दोस्तों, लाउड स्पीकर जो होता है वो विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है दूध का घनत्व किसके द्वारा मापा जाता है? दूध का घनत्व किसके द्वारा मापा जाता है? तो लैक्टोमीटर के द्वारा मापा जाता है। ठीक है दोस्तों, लैक्टोमीटर के द्वारा दूध का घनत्व मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का चश्मा प्रयोग करता है? निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का चश्मा प्रयोग किया जाता है? तो अवतल लेंस का। ठीक है दोस्तों, अवतल लेंस का चश्मा निकट दृष्टि दोष में प्रयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, जिसे मायोपिया कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? मायोपिया। निकट दृष्टि दोष को मायोपिया भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, इसमें दोस्तों पूछा गया है दूर दृष्टि दोष में किस लेंस का चश्मा प्रयोग होता है? दूर दृष्टि दोष में किस लेंस का चश्मा प्रयोग होता है? तो उत्तल लेंस का चश्मा प्रयोग होता है। किसका, कौन सा दोस्तों? उत्तल लेंस का चश्मा दूर दृष्टि दोष में, जिसे हाइपरमेट्रोपिया भी कहते हैं। क्या दोस्तों? हाइपरमेट्रोपिया दूर दृष्टि दोष को कहते हैं। उसमें कौन सा चश्मा प्रयोग किया जाता है? तो उत्तल लेंस का चश्मा प्रयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको करा दिए हैं। तो दोस्तों आपको मुझे बताना है मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। आई होप ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों अगर आपका कोई कमेंट है, सुझाव है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में इसको टाइप करें, उसका रिप्लाई मैं जरूर दूंगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।